आज हमारे साथ पात्चीत करने के लिए सोशल एक्टिविस्ट नवीद अंजुम जी मुझूद है जो कि मालीगांग के रहने वाले हैं जी सर्थ सबसे पहले सौड़त है हमारा पहला सवाल है नवीद साहब से कि अगर हम बात करें फार फॉरांग एरियाज की तो हमने देखा है काफी सारी परिशानियों को जो है वहाँ के लोग फेस करते आ रहे हैं अगर हम बात करें कल परसुकी ही तो वहाँ पे थोड़ी सी बर्फ दोचारी जी बर्फ गिरी और हमारे रोड जो है वो करीबन हफते तक जो है बलाक रहते हैं पहले दो फूट बर्फ वहाँ पे गिरी थी और पंद्रह या बीस दिन के बाद रोड जो है ट्लियर किया हुए इसका क्या कारण है यह हम आज नवे जी से जानते हैं जी जागर साथ जैसे आपने बताया हमारे फार फ्लांग्स एरिया की बात की जाए चाहे वो हमारा पोगल परस्थान का अलाका हो या हमारे सीनवती परस्थान का अलाका हो या नीन का अलाका हो हमारे तासील बानिहां के जितने भी पहाड़ी अलाका जाते वहां पे सबसे पहले तो basic facilities की बहुती आदम दस्तियाबी है मैं बात करना चाहूँगा वहां के तालीम, तालीमी निजाम के बारे में वहां के तालीम, तालीमी अदारे तो बनाई गए है मगर वहां पे stop की बहुत कमी है हमारे हाइस केंट्री मारी गाम की बात की जाए आरसा दो साल से वहां पे स्टाप नहीं और बहुत से ऐसे प्राइमरी स्कूल्स हाइस स्कूल्स है जहां स्टाप नहीं कहीं जगाहों पे किसी प्राइमरी स्कूल में एक टीचर है दो टीचर से तो इसके आलावा हमारे बिजली का जो हाल है वहां पर हमारे पहाड़ी अलाकजाग में थोड़ी सी बरफ पढ़ती है जिसर हम बात करें अबिजली की वहां की मुंधिली जो है किराया वसूला जाता है 375 रुपे या 373 की मैं बात करो लाइट के अगर बात करें तो हमने ये भी देखा है लोगों ने हमें कहा है कि सर्दी के मुसम में सिर्फ जादा से जादा दो या चार दिम लाइट चलती है क्योंकि बारश होती है बर्फ गिरती है वहां पर एडमेस्ट्रेशन की नाकामी है ये या फिर हमारे लीडरू की नाकामी है इसका जिमेदार कौन है देखिए जहां तक बिजली का तालुक है हमारे पास जो बिजली दस्तियाब है कुछ जगाओं पे तो अभी बैया